नमस्कार मैं हूँ आशीश धर्म कर्म में अब बात करते हैं आज के पंचांग की अब बात करते हैं आज की तिथी की और आपको बताते हैं कि ये किस तरह से आपके लिए फलदाई होगी चलिए अब आपको बताते हैं नक्षत्रों का आज कैसा योग बन रहा है इनका क्या फल रहेगा और आपके उपर इसका क्या असर रहेगा नक्षत्र योग योग प्रिती नामक ने सर्गेक शुब योग प्राते नौ बचकर इस मिनिट तक तद अन्तर आईश्मान नामक ने सर्गेक शुब विशेष्ट योग राजयोग नामक शुब योग रात्री आठ बचकर 31 मिनिट से रात्री एक बचकर 27 मिनिट तक है तथा रवियोग नामक दोश समू नाशक शुब योग रात्री आठ बचकर 31 मिनिट से करण तेतिल नामकरण दौपहर बाद एक बचकर 20 मिनिट तक संक्रांती सूरे तुला राशी में प्रवेश रातरी एक बचकर तीस मिनिट पर संक्रांते पुर्णे का लगले दिन शुक्र पुर्वा फालगुनी में अपरहान तीन बचकर चौबिस मिनिट से मुसलिम मास चौथा रवी उलसानी प्रारम आज से अब आपको बताते हैं चंद्रमा की स्तिती कैसी है दिशाशूल किस दिशा में रहने वाला है और राहुकाल का समय कौन सा रहेगा चंद्रमा तुला राशी में दोपैर बाद दो बचकर बीस मिनिट तक तदंतर व्रश्रिक राशी में प्रवेश करेगा दिशाशूल मंगलवार को उत्तर दिशा की यात्रा में दिशाशूल रहता है पर चंद्र स्तिती के नुसारद वपेर बाद दो बच कर बीस मिनिट तक तुला के चंद्रमा कवास पशिम दिशा में वैसके बाद रक्षिक के चंद्रमा कवास उत्तर दिशा की यात्रा में अब आपको बताते हैं शुब मुहुरत और श्वेष्ट चौगडिये यानि कौन सा समय आपके किस कारे के लिए उत्तम होगा शुब मुहुरत उपर्युक्त शुब समय तिथी वार नक्षत्र वयोगा नुसार आज विवहा का अधी आवशक्ता में वा प्रसुती स्तान के अनुराधा नक्षत्र में मुहुरत है श्वेष्ट चौगडिये आज प्राते 9 बचकर 21 मिनिट से दौपहर बाद 1 बचकर 38 मिनिट तक क्रमश चर लाव अम्रत था अपरहां 3 बचकर 3 मिनिट से साई 4 बचकर 28 मिनिट तक शुब के श्रेष्ट चौगडिये हैं इवं दोपहर 11 बच कर 49 मिनिट से दोपहर 12 बच कर 35 मिनिट तक अभीजीत नामक श्रेश्ट मूरत है जो आवश्यक करशिब कारेरम के लिए अतियुत्तम हैं अब आपको बताते हैं आज जन्म लेने वाले बच्चों की राशी और स्वभाव के बारे में आज जन्म लेने वाले बच्चे, आज जन्म लेने वाले बच्चों के नाम तू, ते, तो, न, न, न आधी अक्षरों पर रखे जा सकते हैं इनका जन्म तामरपात से है, जो शुबफलप्रद है सामनत है ये जातक सुन्दर धन्वान पर क्रपन, लोब, वाक के पटू, सामानने बुधी वाले कुछ-कुछ क्रोधी और एहंकारी होते हैं इनका भाग्रदे 28 वर्ष की आयू के बाद ही होता है तुला राशे वाले जातकों के अपने कारे वेबसाइप में लाब होगा, धार में कारियों में रूची रहेगी, नौकरी में प्रोणोरत्ती के योग चल रहे हैं तो आपने जान लिया आज के पंचांग ग्रहनक शत्र चौगडिया और आज जन्म लेने वाले बच्चों के बारे में लेकिन ये भी ध्यान रखने वाली बात है जैसा हम आपसे हमेशा कहते हैं कि ग्रहनक शत्र भी उन्हीं का साथ देते हैं जो खुद की मेहनत पर विश्वास रखते हैं इश्वर से कामना है आज का आपका दिन मंगलकारी हो नमस्कार